Hello Friends, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग। एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे YouTube channel A1 technology में एक नई टेक न्यूज़ के साथ। तो जो पहली खबर निकल करके आई है फ्रेंड्स वो है कि reliance jio और vivo के बीच हो सकती है पार्टनरशिप। ये तो बहुत ही अजीब सी बात है कि इंडियन कंपनी की पार्टनरशिप एक चाइनीज़ स्मार्टफोन मेकर कंपनी के साथ होने वाली है। तो विस्तार से अभी हम लोग जानेंगे कि ऐसा क्यों है। और रेडमी ने आज अपने कई सारे स्मार्टफोन्स को एक साथ लॉन्च कर दिया है, जिसमें कि Redmi Note 9 4G, Redmi Note 9 5G और Redmi Note 9 Pro 5G जैसे स्मार्टफोन शामिल हैं। रेडमी ने आज अपनी एक स्मार्ट वॉच भी लॉन्च करी है, यानी कि भैया रेडमी तो आज पूरी तरीके से बैठा हुआ था कि आज के दिन वो सारी चीज़ें एक साथ लॉन्च कर देगा। चार चार स्मार्टफोन्स और एक स्मार्ट वॉच आज रेडमी ने लॉन्च करी है एक ही सेटअप पर। और दूसरी खबर निकल कर जो आती है वो ये है फ्रेंड्स कि पबजी लवर्स के लिए बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ ये है कि पबजी फिर से इंडिया में रीलॉन्च होने वाला है, वो वापस आने वाला है। तो जितने भी लोग, जितने भी पबजी लवर्स अभी तक मायूस बैठे हुए थे, उनके लिए ये बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है कि पबजी फिर से इंडिया में रीलॉन्च होने वाला है और आप लोगों को कुछ ही समय बाद अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में पबजी मोबाइल देखने को मिल जाएगा। गैलेक्सी S21 में आपको देखने को मिल सकते हैं बड़े बदलाव। तो फ्रेंड्स ये थी सारी हेडलाइंस। तो फ्रेंड्स आइए पूरी खबर को डिटेल्स में जानते हैं।
reliance jio एक बार फिर से भारत में अपना नया जियो फोन लेकर के आने की तैयारी में है, जिसके लिए उसने चीनी स्मार्टफोन मेकर vivo के साथ पार्टनरशिप करने की पूरी पूरी तैयारी बना ली है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि reliance jio अपने अगले आने वाले जियो फोन के साथ one time screen replacement subscription और शॉपिंग के कई ऑफर्स भी देगा। हालांकि इसके लिए कस्टमर्स को reliance jio का ही सिम यूज़ करना होगा, किसी अन्य सिम पर ये ऑफर्स नहीं मिलेंगे। बताया जा रहा है कि कंपनी सिर्फ वीवो ही नहीं बल्कि दूसरी अन्य भारतीय स्मार्टफोन मेकर जैसे लावा, कार्बन के साथ भी बातचीत करना स्टार्ट कर दिया है। इस रिपोर्ट के अनुसार इन स्मार्टफोन्स की मैक्सिमम कीमत आठ हज़ार रुपये तक होने वाली है। देखना यह है कि reliance jio अपनी नए स्मार्टफोन के साथ मार्केट में कितनी जगह बना पाता है या कितनी पकड़ बना पाता है, क्योंकि अब कंपनियां काफ़ी कम कीमतों पर भी स्मार्टफोन्स लॉन्च कर दे रही हैं जो कि फोर जी हैं, यानी कि reliance jio को दूसरी कंपनियों से कड़ी टक्कर मिलने की उम्मीद जताई जा रही है।
आइए बढ़ते हैं दूसरी खबर की ओर। तो आज रेडमी ने कई सारे लॉन्चेस एक साथ कर दिए हैं, आइए देखते हैं।
रेडमी आज पूरा मूड बना करके आया था और उसने कई सारी लॉन्चिंग्स आज एक साथ कर दी है, जैसे कि Redmi Note 9 Pro 5G, Redmi Note 9 5G, Redmi Note 9 4G के साथ साथ Redmi smart watch को भी लॉन्च कर दिया गया है आज के आज ही। और मैं आपको बता दूं कि रेट्स और स्पेसिफिकेशंस के हिसाब से ये सारे फोन्स बहुत ही अच्छे हैं, पर Redmi Note 9 Pro 5G में आपको साढ़े सात सौ फाइव जी प्रोसेसर देखने को मिलेगा और 108 मेगापिक्सल का मॉन्स्टर कैमरा देखने को मिलेगा। अब ये देखना है गाइस कि इंडिया में आने के बाद इस फोन की कीमत क्या होती है। अब ये तो तभी पता चलेगा जब ये फोन इंडिया में लॉन्च हो जाएगा।
अब नजर डालते हैं तीसरी और इम्पॉर्टेंट खबर की ओर, जो कि एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है पबजी लवर्स के लिए। तो आइए सारी खबर को डिटेल्स में जानते हैं।
भारत और चीन के बीच चल रहे डिजिटल वॉर की वजह से युवाओं के बीच से उनका फेवरेट बैटल गेम पबजी छिन गया था, जिसको कि भारत ने, इंडियन गवर्नमेंट ने 2 सितंबर को पूरी तरीके से इंडिया में बैन कर दिया था। और अभी कुछ समय पहले ही यह खबर आई है कि पबजी कॉरपोरेशन ने भारत में पबजी रीलॉन्च करने की घोषणा कर दी है, यानी कि पब्लिकली और ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है कि पबजी इंडिया या पबजी मोबाइल इंडिया में दोबारा से लॉन्च कर दिया जाएगा, जिससे पबजी लवर्स के बीच में काफ़ी ज़्यादा खुशी की लहर है। और कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी अभी आप कमिंग सून लिखा हुआ देख सकते हैं। इंडिया टीवी की एक ताज़ा तरीन रिपोर्ट के अनुसार आप पबजी मोबाइल को अपने मोबाइल फ़ोन के प्ले स्टोर में 1 दिसंबर से 5 दिसंबर के बीच में पुनः देख सकते हैं, फिर से देख सकते हैं, क्योंकि ये रीलॉन्च होने वाला है। और आपको आगे बताता चलूं कि अभी कुछ समय पहले ही खबर आई थी कि पबजी इंडिया कंपनी के रजिस्ट्रेशन को सरकार की ओर से अप्रूवल मिल गया है और गेम जल्द ही लॉन्च कर दिया जाएगा। तो पबजी इंडिया प्राइवेट लिमिटेड अब भारत में रजिस्टर्ड कंपनी बन गई है। बता दें कि 20 नवंबर 2020 को कर्नाटक में बनी पबजी इंडिया पबजी कॉर्पोरेशन की भारतीय सब्सिडरी वाली कंपनी है।
चौथी अपडेट की ओर अगर देखें तो रेडमी ने आज अपनी एक स्मार्ट वॉच लॉन्च कर दी है, जो कि इनकी पहली स्मार्ट वॉच है। तो आइए पूरी खबर को जानते हैं।
शाओमी के ही ब्रांड रेडमी ने आज अपनी एक स्मार्ट वॉच लॉन्च कर दी है, जो कि एक बजट कैटेगरी स्मार्ट वॉच है, जिसमें कि आपको एनएफसी का सपोर्ट देखने को मिलेगा। इस स्मार्ट वॉच का डायल स्क्वायर शेप का है और इसमें कई तरीके के फिटनेस फीचर्स भी दिए गए हैं। Redmi smart watch की डायल डेढ़ इंच के करीब डिस्प्ले दी गई है। डिस्प्ले में ऑटो ब्राइटनेस का सपोर्ट दिया गया है। इसमें कई तरीके के प्री इंस्टॉल्ड फिटनेस मोड्स भी दिए गए हैं। इस वॉच में आपको हार्ट रेट मॉनिटर भी देखने को मिलेगा। हार्ट रेट मॉनिटर क्या होता है, जो कि आपके हार्ट रेट को मॉनिटर करता रहता है और बाद में पूरा का पूरा ग्राफ आपको निकाल करके दे देता है पूरे 30 दिनों का। रेडमी वॉच को एम आई फिट ऐप के साथ कनेक्ट किया जा सकता है। इसमें 120 वॉच फेस का सपोर्ट भी दिया गया है, यानी कि आप अपने हिसाब से इसमें वॉच फेस सेट कर सकते हैं। इस स्मार्ट वॉच के अंदर आपको सात तरीके के अलग अलग स्पोर्ट्स मोड्स देखने को मिलेंगे, जिसमें कि जो पॉपुलर स्पोर्ट्स मोड है जैसे कि रनिंग, साइकिलिंग और इंडोर स्विमिंग जैसे मोड्स भी शामिल हैं। इसमें दिया गया हार्ट रेट सेंसर 24 घंटे तक आपके हार्ट रेट को मॉनिटर करता रहता है, जैसे कि मैं आपको पहले बता चुका हूं। इस स्मार्ट वॉच की बेल्ट को भी, यानी कि रिस्ट बेल्ट को भी आप कई कलर्स में देख सकते हैं, उसी आप चेंज कर सकते हैं। इसमें स्लीप मॉनिटर भी दिया गया है, ये यूजर्स को ब्रीदिंग एक्सरसाइज के लिए भी सजेशन देता रहता है। और तो और आपको इस स्मार्ट वॉच के अंदर 230 एमएच की लंबी बैटरी देखने को मिलेगी, जो कि दो घंटे के अंदर फुल चार्ज हो जाती है और सात दिनों तक कंप्लीट चलती रहती है, चलती रहती है और चलती ही रहती है। अब बात करें अगर इसके कीमत की तो ये आपको पड़ेगी दो सौ निन्यानवे युआन की। अगर इंडियन करेंसी में इसकी बात करें तो ये तीन हज़ार तीन सौ अट्ठावन रुपये की पड़ेगी। अभी फिलहाल इसको इंडिया में लॉन्च नहीं किया गया है। अगर ये घड़ी या ये स्मार्ट वॉच इंडिया में आती है तो इसमें से एनएफसी सपोर्ट को हटा दिया जाएगा उससे इसकी कीमतों में काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिल सकती है।
Last but not the least, Galaxy S21 में आपको कई सारे बदलाव देखने को मिलेंगे। आइए पूरी डिटेल्स जानते हैं।
सैमसंग गैलेक्सी S21 के केस का रेंडर सामने आ चुका है, जिसे देखकर के लगता है कि गैलेक्सी S21 में काफ़ी बड़े बड़े बदलाव हो सकते हैं, खास करके इसके कैमरा मॉड्यूल के अंदर। सैमसंग गैलेक्सी 2021 की शुरुआत में ही अपना नया flagship Galaxy S21 series launch कर सकता है। इस केस से यह भी निकल करके आया है कि गैलेक्सी S21 में कवर्ड डिस्प्ले नहीं मिलेगी, बल्कि फ्लैट डिस्प्ले मिल, मिल सकती है। सैमसंग गैलेक्सी S21 में आपको ट्रिपल रियर कैमरे का सेटअप देखने को मिल सकता है, जिसमें कि फ्लैश अलग से दी गई है, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा आकर्षक और अट्रैक्टिव लग रही है। इसमें आपको दो कैमरे 12 मेगापिक्सल के मिलेंगे, जबकि एक लेंस आपको चौंसठ मेगापिक्सल का मिलने वाला है। गैलेक्सी S21 के अंदर आपको चार हज़ार एम एच की तक की बैटरी देखने को मिल सकती है और आपको 25 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल सकता है। इस स्मार्टफोन को कंपनी 2021 के जनवरी या फरवरी में लॉन्च कर सकती है।
तो फ्रेंड्स, ये थी सारी टेक न्यूज़ जो आज मैंने आपके साथ शेयर की है। इसी तरीके की अमेजिंग और इंटरेस्टिंग टेक न्यूज़ सुनने के लिए या देखने के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब और नीचे दी हुई बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरे द्वारा लेटेस्ट और आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुँच सके और आप हमेशा हर पल टेक से या technology से अपडेट रह सके। तो फ्रेंड्स, मेरे साथ बने रहिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, thank you.